मेरे साम में आओ, शिवशम मेरे साम में आओ, शिवशम मेरे बागे जगाओ, शिवशम राम राम जी दोस्तों, राम रात रीटूब चैनल में फिर से आपका स्वागत है अभिनेंदन है, हमने पिछले वीडियो में आपको दिखाया गडगणेश, और अब देखेंगे हम गेट ओर की छत्रिया, जो गडगणेश मंदिर के नीचे इस्तित है, यह नारगड किले और गडगणेश के बीच में इस्तित है, जो यहां के जेपूर में जिन राजाओं न गेट ओर की छत्रिया, दोस्तों चलते हैं गेट ओर की छत्रिया की और, अजी आपके किते लोग हैं, सिंगल हूं, और दोस्तों हम आ गए हैं, गेट ओर की छत्रियों में, जो नारगड किले और गडगणेश के मध्य में बनी हुई है, और इन चत्रियों को तीन पार्टों में बंटा गया है, चत्रियों के तीन पार्ट बनाए गए हैं, पहला पार्ट जिसमें हम खड़े हैं, यह है सवाई मादो सिंग जी दितिये की चत्री, जो सामने आप जी दितिये की चत्री हैं, बहुत खूपचूर चत्री है, और इसके पास में ही बनी सपेद मारवल की चत्री, सवाई भावानी सिंग जी की चत्री है, जो गड़ गणेश के रास्ता जाता है, उसी रास्ता है, में इस्तित है, दोस्तों मादू सिंग जी दितिये जी की चत्री, अश्ट कोण ही है, इसमें आठ कोण है, आप देख सकते हो, चार जो चत्रियों की माद्यम से बनी होगी है, और चार ऐसे देख सकते हो, आप गोलनू माकार सी है, इसमें आठ कोण है, इसके अंदर, इतने सुन्दर छत्री है डोस्तों ये सुन्दर ताके ने जानी जाती है दोस्तों हम आ गए हैं दूसरे पार्ट में दूसरे पार्ट में महाराजा मादो सिंग जी दित्ये के बच्चों की छत्री बनी हुई है महाराजा मादो सिंग जी दितिये के तेरा बच्चे वे एक बच्ची थी तो उन्होंने सबकी छत्रियां इस एक छत्री के अंदर बनुआई है हुआ क्या था दोस्तों कि उस समय एक महामारी आई थी उस महामारी से महाराज मादो सिंग जी दिती अपने बच्छों को बचा नहीं पाए तो उनकी मोत हो गए थी उनकी छत्रियां यहां बनी हुई है जो सामने आप बीच में देख रहे हो यह उनकी बेटी की छत्री है और जो साइडों में बनी हुई है पूरी तेरा छत्री है यह उनके बेटों की है इनके पिलरों में सपेद मार्बल का परियोग किया गया है और फर्स भी इनकी मार्बल की बनी हुई है और अब हम चलते हैं दोस्तों तीसरे पार्ट में जो सबसे लाश्ट वाला पार्ट है और जिसमें सबसे पुरानी छत्रिया वनी हुई है यह देखो दोस्तों जो आप सामने देख रहे हो दोस्तों यह है सवाई जै सिंग जी दित्य की छत्री और यह सवाई जै सिंग जी की छत्री सबसे पूरानी चत्री है यह है वही मार्वल इस छत्री के अंदर प्रियोग किया गया है इसकी सुंदरता देखो दोस्तों सबसे पूरानी चत्री है है दोस्तों सवाई जै सिंग दित्य की छत्री के जश्ट पीछे महराजा राम सिंग दित्य जी की छत्री है जिनोंने 1835 से 1880 तक राज जी किया था जैसी सवाई मार्वल इस दित्य जी की छत्री है यह भी खूपसूरत है इसमें भी मार्वल का प्रियोग किया गया है और बहुत सुंदर है कलाकरती दोनों पर समान की गई है बहुत ही अच्छी है देख सकते दोस्तों आप यह चत्रियां राजाओं की याद के लिए बनाई गई है उनकी समर्ति में बनाई गई है जिनमें एक विसेश कलाकर अप्रियोग किया गया है दोस्तों यह बना हुआ है गेट इश्वर सिवाल है भगवान सिव को समर्पित हैं और इस जगे का नाम गेटोर है तो यहां गेटेश्वर सिवालय भी है इसरी गेटेश्वर मादेव शंकर भवान का मंदिर दोस्तों है तेरी आया करना की तुम करेडोच भवाया मुझे दर्स निखाओ शिवशनको पुझे तर्स को आओ शिवशंदो मेरे सांबने आओ शिवशंदो मेरे सांबने आओ शुष्चनु जिए सबस्कु ससे धियाव तु जे आणिया, मेरे साम्ने याओ, शिव शदनो institutions मेरे साम्ने याओ, शिव शदनो physicians मुझे धरस निभाओ जिवशन मुझे गरफ चखाओ जिवशन हो मेरी पूजा तुमसे कार करो मेरी पूजा तुमसे झाल झाल